आप देख रहे हैं chauhanvideos और आज की वीडियो में हम बात करेंगे इग्नू की पांच बड़ी अपडेट के बारे में, जिसमें S C S T fee waiver के ऊपर आपके लिए इग्नू की तरफ से नया नोटिस भी जारी किया गया है और आपके लिए प्रैक्टिकल शेड्यूल का भी नई अपडेट है और 36 CONVOCATION के ऊपर जो स्टूडेंट की तरफ से कुछ क्वेश्चंस पूछे गए हैं उनका जवाब भी मैं आज की वीडियो में दूंगा। तो आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखें, अंत तक देखें। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिए। तो वीडियो की सीधा शुरुआत करते हैं। सबसे पहले 36 CONVOCATION के ऊपर बात करते हैं। दो क्वेश्चन सबसे ज़्यादा स्टूडेंट्स की तरफ से पूछे गए हैं। पहला ये कि लास्ट डेट क्या है CONVOCATION की। तो CONVOCATION जो होता है उसकी ऐसी कोई लास्ट डेट नहीं होती। आपका CONVOCATION जो है 36 CONVOCATION आपका फरवरी में आयोजित किया जाएगा, उसका लिंक अवेलेबल है। जैसे ही आपका ग्रेड कार्ड पूरी तरीके से कंप्लीट होता है और आपका कोर्स कंप्लीट होता है, उसके 48 से 72 आवर्स में या एक हफ्ते बाद, 1 वीक के बाद आप अपना जो CONVOCATION है उसके लिए रजिस्टर कर दीजिए और जब भी CONVOCATION फिर होगा जिस दिन, उस दिन आपको डिग्री मिल जाएगी या फिर डिग्री फिर आपके घर में आ जाएगी। इवन अगर ऐसा होता है कि आपका ग्रेड कार्ड उसके बाद कंप्लीट होता है, CONVOCATION का लिंक तब तक चला जाता है, CONVOCATION तब तक हो जाता है और उसके बाद आपका जो ग्रेड कार्ड है वो कंप्लीट होता है, तो उसके बाद भी आप चाहें तो अपना जो CONVOCATION है उसके लिए रजिस्टर कर सकते हैं। आप अपने रीजनल सेंटर जाइए और ऑफलाइन जो भी फीस होगी जितनी भी 600 रुपीज़ उसके हिसाब से आप उसको सबमिट कर दीजिए फॉर्म को और ऑफलाइन भी सबमिट कर सकते हैं। क्योंकि CONVOCATION का सिंपली मतलब ये होता है कि आपको आपकी डिग्री इग्नू देगा। तो आपने इवन CONVOCATION की लास्ट डेट चली भी गई, CONVOCATION का लिंक बंद भी हो गया, CONVOCATION करवा भी लिया गया, लेकिन आपका जब ग्रेड कार्ड कंप्लीट होगा उसके बाद आप अपनी डिग्री लेने के लिए जो फीस की ज़रूरत होती है, फीस सबमिट करने की ज़रूरत होती है, वो सबमिट कर दीजिए और आपकी डिग्री आपको मिलेगी। तो इसलिए CONVOCATION में लास्ट डेट जैसा कुछ नहीं होता। उसके बाद एक क्वेश्चन और पूछा गया है कि CONVOCATION होगा कब। तो CONVOCATION जो है वो फरवरी में कंडक्ट करवाया जा सकता है और most probably second week of February जो है आपका, उसमें आपका जो CONVOCATION है वो करवाया जाएगा, जो कि एक इग्नू के मेन जो मैदान गढ़ी है वहाँ पर बड़ा CONVOCATION करवाया जाता है। उसके बाद छोटे-छोटे जो CONVOCATION भी आयोजित करवाए जाते हैं जो कि अलग-अलग रीजनल सेंटर्स में करवाए जाते हैं। जैसा भी आपको जहाँ पर भी आपको इग्नू की तरफ से जानकारी दी जाती है कि वहाँ पर आपका CONVOCATION है, वहाँ पर आपको जाना होगा और वहाँ पर से आपको डिग्री मिल जाएगी। आपके पास ये ऑप्शन भी अवेलेबल है कि आप अपने डिग्री घर में मंगवा सकते हैं। नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करते हैं। इग्नू की तरफ से S C S T fee waiver scheme के लिए नोटिस जारी कर दिया गया है, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। जनवरी 2023 की एडमिशन साइकिल के लिए BA general, BCom general, BSc general को इसमें शामिल किया गया है। 2.5 लाख से जो कम है वो आपकी फैमिली इनकम होनी चाहिए और तीन सौ रुपये की रजिस्ट्रेशन फ़ी और दो सौ रुपये की डेवलपमेंट फ़ी देनी होगी। जो री रजिस्ट्रेशन वाले स्टूडेंट है उनको भी इसका लाभ मिलेगा। तो पहले से जितने भी कोर्सेज ऑलरेडी इंक्लूडेड थे उनको तो शामिल किया ही गया है। बीए जनरल, बीकॉम जनरल और बीएससी जनरल को भी शामिल कर लिया गया है। अगर आप ये रीजनल सेंटर कोई भी होगा उसमें ये नोटिस लगा हुआ है। साथ ही साथ आप मेरे टेलीग्राम चैनल से भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं। जयपुर रीजनल सेंटर की तरफ से भी आपके लिए बीए बीएससी ओल्ड स्कीम और बीएससी जनरल का प्रैक्टिकल शेड्यूल जो है वो रिलीज किया गया है। 10 जनवरी से लेकर 21 जनवरी तक आपके प्रैक्टिकल जो है कंडक्ट करवाए जा रहे हैं। तो जयपुर रीजनल सेंटर के जितने भी स्टूडेंट हैं जो कि आपके L S C two three one nine three के अंदर आते हैं वो बीएससी ओल्ड और बीएससी जनरल के प्रैक्टिकल्स को दे सकते हैं। इसका जो पीडीएफ फॉर्मेट में आपको जयपुर रीजनल सेंटर की वेबसाइट पर मिल जाएगा और साथ ही साथ मेरे टेलीग्राम चैनल पर भी मिल जाएगा। Swami Shraddhanand college zero seven two nine Delhi regional centre two की तरफ से नया प्रैक्टिकल शेड्यूल रिलीज किया गया। पहले भी ये किया गया था लेकिन इसमें अब थोड़ा सा बदलाव कर दिया गया है, जो कि आप ये येलो से मार्कर से जो नजर आ रहा है उनके शेड्यूल पर थोड़ा सा बदलाव कर दिया गया। तो आप एक बार फिर से इनको जरूर चेक करें। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, शेयर जरूर कीजिए।